सलोन तहसील के अधिकारियों के संरक्षण में चारागाह की सुरक्षित भूमि में हो रही खेती व अवैध निर्माण। जी हां, आपको बताते चले कि सूबे के योगी सरकार ने भले ही सरकारी भूमि से अवैध कब्जा हटवाने हेतु एंटी भूमि माफिया टास्क फोर्स का गठन किया हो, किंतु सरकार के दावे को कोई और नहीं बल्कि उनके अधिकारी ही जमकर पलीता लगा रहे हैं। ऐसा ही एक ताजा मामला यूपी के रायबरेली जनपद स्थित सलोन तहसील के मटका गांव का प्रकाश में आया है, जहां अभिलेखों के अनुसार लगभग सड़सठ बीघा सुरक्षित भूमि चारागाह में ही भूमाफिया सामूहिक रूप से जगह जगह कहीं अवैध निर्माण कर रहे हैं तो कहीं गेहूं व आलू की अवैध खेती कर रहे हैं। एक अचंभे की बात यह भी है कि चारागाह की भूमि अवैध कब्जा करने वाले भूमाफियाओं की पैरवी तहसीलदार सलोन राजकुमार रामकुमार शुक्ला अपनी आख्या में जमकर करते हैं। वर्तमान समय में भी चारागाह की ही सुरक्षित भूमि में लगभग सात अवैध मकानों के निर्माण का कार्य प्रगति पर है और इस स्थिति की सूचना सलोन तहसील प्रशासन को देने पर हल्का लेखपाल द्वारा कार्य रोकने के बावजूद सुबह शाम में अवैध निर्माण शुरू रहता है। और अब सवाल यह उठता है कि क्या हाल ही में हुए इन अवैध निर्माणों को गिरवाया जाएगा या फिर सिर्फ कार्य रुकवाते हुए खाना पूर्ति कर मामले पर पर्दा डाल दिया जाएगा, जिससे कि जल्द ही चरागाह की सुरक्षित भूमि में सात मकान और बनकर तैयार हो जाएंगे। आपको बता दें कि चरागाह की ही भूमि पर सैकड़ों लोगों द्वारा अवैध निर्माण करने के बाद दो वर्ष पूर्व सिर्फ सतहत्तर लोगों पर सड़सठ वन की कथित कार्रवाई कर बाकी अन्य भूमाफियाओं को बरी कर दिया गया। चारागाह की सुरक्षित भूमि में जिन लोगों द्वारा वर्तमान में अवैध निर्माण किया जा रहा है, उन सब लोगों का एक एक मकान गांव के अंदर भी मौजूद है। और इस पूरे मामले की शिकायत करने पर सलोन तहसील प्रशासन द्वारा सिर्फ झूठी आख्या प्रेषित कर मामले को दबा दिया जाता है। और अब देखना यह है कि क्या चारागाह की सुरक्षित भूमि में लगातार हो रहे हैं अवैध निर्माण व अवैध खेती करने वाले भूमाफियाओं पर तहसीलदार सलोन राम कुमार शुक्ला प्रभावी कार्रवाई करेंगे या फिर चारागाह में अवैध निर्माण कब्जा करने वाले भूमाफियाओं पर मेहरबान ही रहेंगे। इस पूरे मामले में सलोन तहसील प्रशासन के अधिकारियों व कर्मचारियों की कार्यशैली पर प्रश्न चिन्ह लगा हुआ है। अब देखना यह है कि क्या सूबे की योगी सरकार ऐसे अधिकारियों की कार्यशैली पर लगाम लगाने में सफल होती है या फिर अधिकारियों की मनमानी ऐसे ही चलती रहेगी। रायबरेली से जिला ब्यूरो चीफ अनुभव शुक्ला की।